स्वागत है आप सभी का scope360 channel पर। कल देर रात एनटीए के द्वारा सीयूईटी 2022 का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। अब आप सीयूईटी का स्कोर लेकर अलग-अलग यूनिवर्सिटी में एडमिशन कराने जाएंगे, चाहे आपके टारगेट यूनिवर्सिटी डीयू हो, चाहे बीएचयू हो, चाहे एयू हो, चाहे जेएमआई हो, कोई सी भी यूनिवर्सिटी हो। तो इस वीडियो के माध्यम से हम Allahabad University में एडमिशन से रिलेटेड तीन महत्वपूर्ण टॉपिक पर चर्चा करेंगे। पहला टॉपिक ये है कि इसका जो registration portal है वो कब से शुरू होगा, दूसरा है इसकी counselling प्रक्रिया कब से शुरू होगी और इसका cutoff कितना जाएगा। इन सारी चीज़ों की चर्चा हम इस वीडियो के माध्यम से करने जा रहे हैं। और ये सारी मतलब की जानकारी BA, BSc, BCom, BA, PA, BA, B, BPA, BFA और बीए एलएलबी के कोर्सेज के लिए हैं। मैं आप वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से ये बोलना चाहूँगा कि आप जो है लाइक से ज़्यादा कमेंट दे रहे हैं इस समय। मतलब अभी हमने एक वीडियो अपलोड किया, उसमें छियालीस ठो लाइक था तो कम से कम पचासी कमेंट था, मतलब दो गुना। तो आप प्लीज़ इतना इन्फॉर्मेटिव जानकारी आप सभी के लिए दी जा रही है तो लाइक की जो संख्या है वो तीन गुना रखिए, कमेंट की संख्या उससे कम रखिए। मैं ही एक ऐसा यूट्यूबर हूँ जो तुम्हारे हर एक कमेंट का आंसर दे रहा हूँ, आप चाहे जाकर कमेंट खोल कर देख लिया करें। हाँ, वो अलग बात है कि मोबाइल हाथ में ना रहे तो समय का कमेंट का आंसर नहीं दिया जा सक, मतलब कि नहीं दे पाया रहूँगा, तो अलग बात है। तो चलिए अब वीडियो की शुरुआत करते हैं और I hope कि जो है आप जो है हमारे वीडियोज़ को लाइक भी करेंगे। तो देखिए हमारे चैनल पर अब तक जो मतलब सब्सक्राइबर हैं वो नौ हज़ार पाँच सौ पैंसठ है और प्लीज़ आज ही इसे दस हज़ार मतलब पहुंचा दीजिए, तो एक माइलस्टोन मैं भी प्राप्त कर लूँगा और आपकी हेल्प तो मैं लगातार करता ही रहूँगा। तो चलिए अब वीडियो की करते हैं शुरुआत। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपका ये है, registration portal आपका कब खुलेगा? तो देखिए अब Allahabad University में registration portal जो है एज सुन एज पॉसिबल, जितना जल्दी हो सकेगा उतना जल्दी मतलब कि Allahabad University का registration portal खुल जाएगा। ये मान के चलिए दो से तीन, तीन दिन के अंदर इससे रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन मिल सकती है, हो सकता है कल तक ही मिल जाए, लेकिन मैं आपको कम से कम मतलब कि बता रहा हूँ कि तीन दिन में इसका registration portal खुल जाएगा। तो ये आपके पहले प्रश्न का जवाब हुआ। सारी जानकारी scope360 channel पर आपको उपलब्ध रहेगी, इसलिए और कहीं जाने की जरूरत नहीं है। इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और यहीं पर आप रहिए, आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। जो भी आपके पास दिक्कतें होती हैं आप कमेंट करते रहिए, मैं दिक्कतों को देखकर भी आपके लिए वीडियो बनाता रहूंगा। आप सबसे देखिए, जब आपका registration portal चालू हो जाएगा तो Allahabad University के registration portal पर वो स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन करेंगे जो Allahabad University में जो है अपना एडमिशन मतलब कि चाहते हैं। तो जब registration portal पर रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया कंप्लीट हो जाएगी, पूरा रजिस्ट्रेशन मतलब कि सारे स्टूडेंट का कंप्लीट हो जाएगा, तब Allahabad University जो है cutoff जारी करेगा अलग-अलग कोर्सेज के लिए, बीए के लिए, बी एस सी के लिए, बीकॉम के लिए, बीपीए के लिए, बीएफए के लिए, बीएलएलबी के लिए। और सवाल उठता है कि किसका cutoff कितना रहेगा, तो जितने कोर्सेज आपको यहाँ पर दिख रहे हैं उन सब में सबसे ज़्यादा हाई cutoff अगर किसी का रहेगा तो वो बीए कोर्स का रहेगा।
बाकी कोर्सेज का cutoff जो है बीए के मुकाबले थोड़ा कम रहता है हर साल Allahabad University में, ये देखा गया है और इस बार भी ऐसा ही कुछ होने वाला है, तो ये बात आप ध्यान दीजिएगा। अब सवाल उठता है कि बीए के लिए कितने नंबर हों, ये एक एक्सपेक्टेड मतलब जानकारी है, आ, ये मतलब कि ये सटीक बैठ जाए तो अलग बात है। कितने नंबर हमारे पास हों कि हमारा admission BA, BSc, BCom, BPA, B, B, BFA और बीएलएलबी में हो जाए। तो मैं बार-बार बोल, बोलना चाहूँगा कि अगर आपके नंबर 60 से 70 परसेंटेज के बीच, मतलब जितना आपने नंबर परसेंटाइल में नहीं बोल रहा हूँ, परसेंटेज, जैसे आपका पूर्णांक जितना था और आपने उसमें से जो नॉर्मलाइज स्कोर आपको मिला है उसका जो है पूरे पूर्णांक अगर 60 से 70 परसेंट के बीच आपका आ रहा है नंबर, तो ये मान के चलिए मतलब 900 में अगर तकरीबन 550 के ऊपर नंबर हैं तो आपके चांसेस हैं Allahabad University में बीए में एडमिशन प्राप्त करने के लिए। अब बीएससी की बात करें तो बीएससी की जो मतलब कि cutoff होगी वो 60 से बासठ परसेंट, पैंसठ, अधिकतम पैंसठ परसेंट मान के चलिए, और यही हाल कुछ बीकॉम का रहने वाला है। बीपीए और बीएफए का cutoff जो है इससे थोड़ा कम रहेगा, 55 से मान के चलिए साठ बासठ परसेंट तक इसका रहेगा। बीएलएलबी का cutoff भी जो है अट्ठावन से बासठ तिरसठ परसेंट के आसपास जितने साल अभी तक Allahabad University में हुए हैं उन सब के एवरेज के आधार पर मैं आपको बता रहा हूं कितने cutoff होंगे। और ये cutoff तब जारी किया जाएगा जब आपका रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया कंप्लीट हो जाएगी, तो उस, उस हिसाब से मतलब कि Allahabad University cutoff जारी करेगा। उसके पहले जो भी cutoff आपको बताए जाएंगे वो सब एक्सपेक्टेड होंगे, वो सही नहीं होंगे, क्योंकि सही cutoff जो है जारी Allahabad University ही कर सकता है, हम और आप अनुमान लगा सकते हैं। अगली बात करेंगे counselling कब होगा। जब एक बार आपका cutoff जारी कर दिया जाएगा तो उसके 2 से 3 दिन के बाद आपकी counselling की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। अब यहाँ पर दो सवाल आते हैं कि क्या counselling ऑनलाइन होगा या फिर ऑफ, ऑफलाइन होगा। तो देखिए Allahabad University में ज़्यादातर counselling ऑफलाइन ही होती है, ठीक है। तो उम्मीद ये है कि इस बार भी आपका आप counselling जो है ऑफलाइन ही हो। अगर इस बार प्रक्रिया चेंज होती है, ऑनलाइन होती है, तो उसकी भी सूचना आपको दी जाएगी। लेकिन एक बात आपको यहाँ पर counselling से रिलेटेड और समझनी होगी, वो ये है कि यदि आपको counselling से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स अभी पता ही नहीं है कौन-कौन से लगेंगे, तो वीडियो में तुरंत कमेंट करो, मैं आपके लिए डॉक्यूमेंट्स का एक वीडियो आज शाम तक नहीं कल सुबह तक आपको दे दूंगा, ठीक है। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि counselling तक आपके पास डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, अगर नहीं रहेंगे तो थोड़ी सी मुश्किल आपके लिए हो सकती है। तो इस वीडियो में बस आपके लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच। जय हिंद, वंदे मातरम।